सभी साथियों को जय हिंद। दोस्तों, हम द हिंदू न्यूज़पेपर से English grammar, phonetics, comprehension, vocabulary और सेंटेंस फॉर्मेशन सीखने का प्रयास करते हैं। ये आज का द हिंदू है। इस द हिंदू से हम एक न्यूज़ आइटम देखेंगे फ्रंट पेज से और उससे ग्रामर के जो भी कॉन्सेप्ट हैं उनको सीखने का प्रयास करेंगे। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और जो भी आपके सुझाव हों वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आज इस जो न्यूज़ है, इस जो वीडियो में आपको क्या-क्या चीज़ें समझनी होंगी उनको एक बार पहले मैं थोड़ा समझा देता हूं, ताकि आपको जब हम ये वीडियो, इस आर्टिकल को जब हम पढ़ें तो आपको चीज़ें ठीक तरीके से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले तो आपको इसमें ये देखना है कि आपको मिलेगा यहाँ द नेक्स्ट, ये वर्ड मिलेगा आपको यहाँ। इसमें आपको ये समझना है कि जब ऑर्डिनल नंबर, किसको, O R D I N A L, पहला कॉन्सेप्ट हमारा ये होगा आज का, जब ऑर्डिनल नंबर को एडजेक्टिव के रूप में काम में लिया जाए, किसके रूप में काम में लिया जाए, एडजेक्टिव के रूप में काम में लिया जाए, तो उस ऑर्डिनल नंबर से पहले आर्टिकल the का प्रयोग किया जाना चाहिए। अब ऑर्डिनल नंबर क्या होते हैं, ये ऑर्डिनल नंबर है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ये सारे के सारे ऑर्डिनल नंबर होते हैं आगे तक, ठीक है। अब हमने जो कहा वो ध्यान दीजिएगा, जब ऑर्डिनल नंबर्स को एडजेक्टिव के रूप में काम में लिया जाए, यानी ऑर्डिनल एडजेक्टिव्स को आर्टिकल the के साथ प्रयोग किया जाना चाहिए। कैसे, the first, F I R S T, the first chapter, ये हम लिखेंगे। तो फर्स्ट से पहले क्या आया, आर्टिकल the आया। ये फर्स्ट जब चैप्टर के साथ आया है तो चैप्टर इसका नाउन है और फर्स्ट इसका क्या है, एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव है इसीलिए इसके साथ किसका प्रयोग किया गया है, आर्टिकल the का प्रयोग किया गया है, ठीक है। उसी तरीके से नेक्स्ट भी क्या है, ऑर्डिनल एडजेक्टिव है, नेक्स्ट पेज, तो हम क्या लिखेंगे, द नेक्स्ट पेज, ठीक है। लास्ट भी इसी तरीके से है, L A S T, last, ठीक है। डिसीजन, डी ई सी आई, तो क्या लिखेंगे अपन, द लास्ट डिसीजन, ठीक है। समझ गए इस बात को। अब जो आपको और समझना वो ये समझना है, कई कई बार ऑर्डिनल नंबर्स जो होते हैं उनको एडजेक्टिव के रूप में काम में नहीं लिया जाता है, तब उनके साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। वो कैसे, जैसे हम लिखते हैं एट फर्स्ट, At first I went there, सबसे पहले मैं वहाँ गया। At first I went there. अब यहाँ जो ये फर्स्ट है इससे पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। क्यों नहीं किया जाना चाहिए? क्योंकि यहाँ ये एडजेक्टिव नहीं है, इसलिए इसके साथ किसका प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए, आर्टिकल the का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। अगर एडजेक्टिव होता तो यहाँ इसके साथ क्या आता, नाउन आता। जिस तरीके से एट लास्ट, एट लास्ट, ठीक है, एट फर्स्ट, तो एट लास्ट है, इसके साथ भी किसी प्रकार का कोई नाउन नहीं है, तो ये लास्ट भी क्या नहीं है, एडजेक्टिव नहीं है। यहाँ आप ऐसा नहीं लिखेंगे एट the last, अगर ऐसा लिखेंगे तो ये ग्रामेटिकली क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो पहला कॉन्सेप्ट क्या था हमारा आज का, कि ऑर्डिनल एडजेक्टिव से पहले आर्टिकल the का प्रयोग किया जाना चाहिए, अर्थात first, second, third, fourth, last, next. यदि इनका प्रयोग एडजेक्टिव के रूप में किया जाए, यानी इनके बाद यदि नाउन का प्रयोग किया जाए, तो इनसे पहले आर्टिकल the का प्रयोग होना चाहिए, और यदि नाउन का प्रयोग नहीं किया जाए तो इनसे पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं होना चाहिए। एक चीज़ तो ये समझेंगे आज के इसमें हम, ठीक है। उसके बाद में आज हम पढ़ेंगे इसमें एक वर्ड आएगा validate, V A L I D A T, validate word आएगा जो आपको समझना है। वैलिडेट का मतलब होता है किसी चीज़ को कानूनी रूप से सही ठहराना, किसी चीज़ को कानूनी रूप से क्या करना, मान्य करना, उसको वैलिडेट कहते हैं। जिस तरह से to make something legally valid, किसी को कानूनी रूप से वैलिड ठहराना क्या कहलाता है, वैलिडेट कहलाता है। आज एक हम इसमें फ्रेज देखेंगे जिसको आप लोग मुहावरा भी कह सकते हैं, अप टू द मार्क। क्या पढ़ेंगे? अप टू द मार्क, ये पढ़ेंगे हम, अप टू द मार्क. ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, किसी चीज का रिक्वायर्ड स्टैंडर्ड तक होना। अप टू द मार्क का मतलब जहाँ तक आपको कोई चीज अच्छी चाहिए थी उस स्तर तक होना, और अप टू द मार्क नहीं होना का मतलब होता है जहाँ तक हमें, जिस स्टैंडर्ड तक हमें चाहिए थी किसी चीज़ का उस स्टैंडर्ड तक नहीं होना। अप टू द मार्क का मतलब होता है perfect, P E R F E C T, perfect, एकदम ठीक होना, अप टू द मार्क. जिस तरीके से इस कंटेंट की क्वालिटी या फिर इस, अ, जो शर्ट है इसकी क्वालिटी या फिर इस जो मटेरियल है इसकी क्वालिटी कैसी नहीं है, अप टू द मार्क नहीं है। अप टू द मार्क का मतलब क्या होता है, परफेक्ट नहीं है, जिस तरह की क्वालिटी चाहिए थी वैसी क्वालिटी नहीं है। इस आंसर की जो क्वालिटी है वो क्या नहीं है, अप टू द मार्क नहीं है। अप टू द मार्क का मतलब जहाँ तक इसका स्तर चाहिए था वहाँ तक की नहीं है, यानी परफेक्ट नहीं है। दूसरी चीज़ आप ये समझेंगे इसमें, उसके बाद एक बहुत शानदार कॉन्सेप्ट आपको मैं समझाता हूँ। इसमें एक वर्ड आएगा आज हमारा expert, E X P E R T S, experts team, experts team, T E A M. एक तो ऐसे लिखा जाए इसको और एक लिखा जाए E X P E R T S यहाँ और टीम, एक्सपर्ट्स टीम। तो इसमें जो सही है वो नीचे वाला सही है। अब ये क्या है इसका मैं थोड़ा आपको समझाता हूँ। हम जब नाउन पढ़ेंगे तो नाउन में केस पढ़े जाते हैं, केस, ठीक है। नाउन में केस होते हैं, जिस तरह से नॉमिनेटिव केस होता है, ठीक है, उसके बाद में जेनिटिव केस होता है, एक्यूजेटिव केस होता है, अलग-अलग प्रकार के केस होते हैं। इसमें जो केस है उसको कहते हैं पजेसिव केस। कौन सा कहते हैं अभी? P O double S E double S I V E, क्या कहते हैं? पजेसिव केस कहते हैं। और इस पजेसिव केस का एक नाम होता है, एक दूसरा नाम होता है उसको क्या कहते हैं? जेनिटिव केस कहते हैं। G E G E N I T I V, genitive case भी कहते हैं इसको। कौन सा केस कहते हैं? जेनिटिव केस भी कहते हैं, ठीक है। पजेसिव केस या जेनिटिव केस। जब नाउन को, किसी भी नाउन की ओनरशिप बताई जाए या पोजीशन बताया जाए तो फिर उसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? जेनिटिव केस का प्रयोग करते हैं। जिस तरीके से राम है और इसके साथ फिर क्या करते हैं? अपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं, राम्स हाउस, राम का घर। तो ये कौन सा केस हुआ अभी? ये पजेसिव केस हुआ, यानी ये कौन सा हुआ? जेनिटिव केस हुआ, ठीक है। कौन सा केस हुआ ये? पजेसिव या जेनिटिव केस हुआ। अब इसके नियम क्या है वो थोड़े से मैं आपको समझाता हूं। यदि आपका नाउन कैसा है, यदि आपका नाउन सिंगुलर है तो आप उसके साथ एस जोड़ के लिखे देंगे। जिस तरीके से ये है कि king's crown, K I N G S, king's crown, राजा का ताज, ठीक है। उसी तरह से boys book, B O Y S, लड़के की किताब, यानी एक लड़का है यहाँ, बॉयज बुक्स। यानी यदि आपका नाउन क्या है, सिंगुलर नाउन है, तो आप उसके साथ क्या करेंगे, अपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे और दूसरा नाउन लिख देंगे। एक तरीका ये होता है, ठीक है। यदि आपका नाउन पहले से ही प्लूरल है, आपका नाउन पहले से ही क्या है, प्लूरल है और उसके लास्ट में क्या लगाया हुआ है, एस लगाया हुआ है, तब आप उसका जेनिटिव केस बनाने के लिए सिर्फ अपोस्ट्रोफी और दूसरा नाउन लगाएंगे, अपोस्ट्रोफी के साथ एस नहीं लगाएंगे। जिस तरीके से आपका ये नाउन है बॉयज, ठीक है। अब आपको इसके साथ यदि जेनिटिव केस बनाना है तो बॉयज स्कूल आप ऐसे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, बॉयज स्कूल। अब यहाँ दोबारा एस लगाने की जरूरत नहीं है। यदि आपको प्लूरल के साथ जोड़ना है तो ये एस है, आप क्या नहीं लिखेंगे, यहाँ स्कूल लिखेंगे, दोबारा एस का प्रयोग यहाँ नहीं करेंगे, ठीक है। जिस तरीके से girls, G I R L S, girls apostrophe school, यहाँ आप ऐसा लिखेंगे, ठीक है, लड़कियों की स्कूल, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है अभी, तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। हॉर्सेस टेल, घोड़ों की पूछे, H O R S E S, horses, और यहाँ क्या लगेंगे, tail, T A I L, ठीक है। तो ये दूसरी बात थी जो मुझे आप लोगों को समझानी थी इसमें। इसमें एक चीज़ और समझने की है, वो ये है, यदि किसी सिंगुलर नाउन है और उसके भी लास्ट में हिसिंग साउंड है, हिसिंग साउंड का मतलब से की साउंड आ रही है, मानो कैसी साउंड आ रही है, से की साउंड आ रही है, तो आप वहां भी किसका प्रयोग नहीं करेंगे, एस का प्रयोग नहीं करेंगे। जिस तरीके से कई बार वर्ड आता है J U S T I C E, justice, क्या आता है वर्ड, जस्टिस। अब लास्ट में एस आ रहा है ना, तो जस्टिस ऐसे नहीं लिखेंगे दोबारा, क्या लिखेंगे, J U S, J U S T I C, justice, और यहाँ सेक, ऐसे की ऐसा लिखा जाता है, जस्टिस सेक। दोबारा इसके साथ एस नहीं लगाया जाता, क्यों, यहाँ हिसिंग साउंड आ रही है, यानी किसकी साउंड आ रही है, से की साउंड आ रही है। एक वर्ड और आता है कई बार एग्जाम में, goodness, G double O D N E double S, goodness sake, goodness sake, तो इसमें भी क्या आएगा, एस का प्रयोग यहाँ नहीं किया जाएगा, किसकी वजह से, हिसिंग साउंड की वजह से। ये कुछ चीज़ें आप लोगों को आज इसमें समझनी है। एक वर्ड इसमें आपको और समझना है, कैरी आउट फ्रेजल वर्ब पढ़ेंगे हम इसमें। क्या पढ़ेंगे, कैरी आउट। इनको पहले ही नोट कर लिया करो आप लोग अपनी, ताकि ये समझने में हमें आसानी रहे। कैरी आउट, कैरी आउट का मतलब होता है किसी चीज़ को अंजाम देना। क्या होता है कैरी आउट, यानी किसी चीज़ को अंजाम देना कैरी आउट होता है। इसका English में लिखते हैं accomplish, A double C O M P L I S H, accomplish, carry out होता है, ठीक है। एक वर्ड हम पढ़ेंगे आज, hampered, H A M P E R, hamper. Hamper का मतलब होता है किसी चीज़ को बाधित कर देना, किसी चीज़ के बाधा पहुंचाना, रोक देना। इसका एक वर्ड होता है hinder, H I N D E R, लिख लें आप लोग कहीं भी, H I N D E R. एक वर्ड होता है इसका impede, I M P E D, कौन सा वर्ड होता है, इम्पीड। एक वर्ड होता है obstruct, O B S T R U C T, obstruct. ये इसके सारे सिमिलियर वर्ड थे। इसका एक ऑपोजिट वर्ड भी होता है हैम्पर्ड, यानी बाधा पहुंचाना और किसी की हेल्प करना, फैसिलिटेट वर्ड होता है एक, F A C I, F A C I L I T A T, facilitate, F A C I L I T A T, facilitate word होता है, ये इसका ऑपोजिट वर्ड होता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम इन सब चीज़ों को पढ़ेंगे ध्यान से। आप जब ये वर्ड आए तो इनको ध्यान से रखें, ध्यान से समझें। अब हम इसको शुरू करते हैं कि आज हमें देखना क्या है।
ये है आज का ICMR ask. ICMR ask का मतलब पूछता है, कहता है। ICMR Indian Council of Medical Research ask news headline है, इसीलिए प्रेजेंट सिंपल में है, एस लगाया हुआ है। किन से पूछता है? स्टेट्स, राज्यों से कहता है, पूछता है। टू किसके लिए? स्टॉप यूजिंग, कि वो बंद कर दें यूज करना। एक चीज़ और समझिएगा, स्टॉप जो वर्ब है उसके साथ स्टार्ट वर्ब है, S T A R T start verb है, उसके साथ कीप वर्ब है, K double E P keep verb है, उसके साथ अवॉइड वर्ब है, A V O I D avoid. ये सभी वर्ब सामान्यतः अपने साथ I N G form लेती हैं, इसको जेरेंड कहते हैं। स्टॉप के बाद आपको I N G form मिलेगी, जिस तरह से यहाँ देखिए स्टॉप यूजिंग है, स्टार्ट के बाद I N G form मिलेगी, स्टार्ट राइटिंग है, कीप, कीप के बाद I N G मिलेगी, कीप डूइंग, करते रहो। कई बार आप लोग लिखते हो good well done keep doing, तो उसके बाद भी I N G form आती है। अवॉइड के साथ भी अगर वर्ब आती है तो कौन सी आएगी? I N G आएगी, ठीक है। अवॉइड चिटिंग, ठीक है, चिटिंग करना बंद करें, रोकें। तो ये सब चीज़ें थी, इसलिए इसको भी आप नोट कर लें। हम इसमें ग्रामर के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपको सिखाने का प्रयास कर रहे हैं। English सीखने का ये बेहतरीन तरीका है। न्यूज़पेपर को बहुत अच्छे से पढ़ लो आप लोग, English अपने आप आ जाएगी आप लोगों को। आईसीएमआर आस्क स्टेट्स, वो स्टेट्स को कहता है टू स्टॉप यूजिंग, कि वो स्टॉप कर दें काम में लेना किनको, रैपिड टेस्ट, रैपिड टेस्ट को काम में लेना बंद कर दें। फॉर के लिए प्रपोजिशन है, फॉर क्या है, प्रपोजिशन है, कितने के लिए, the next two days, अगले दो दिन के लिए। The next two days मैंने आपको बताया था नेक्स्ट, उससे पहले किसका प्रयोग हुआ है, आर्टिकल का प्रयोग हुआ है। तो आईसीएमआर आस्क, आईसीएमआर स्टेट से कहता है कि वो बंद कर दें यूज करना रैपिड टेस्ट को, कितने दिन के लिए, अगले दो दिन के लिए, नेक्स्ट टू डेज। आगे देखिएगा, राजस्थान गवर्नमेंट, राजस्थान सरकार ऑन ट्यूसडे, राजस्थान सरकार ने कब भाई, ट्यूसडे को, ये आप जानते हैं दिन दिनांक से पहले प्रेपोजिशन ऑन का प्रयोग होता है। सैड, उसने कहा, क्या कहा, the kits were, kits plural है इसलिए क्या आ गया, वर आ गया, वॉज वर के साथ आईएनजी फॉर्म, पास्ट का कंटिन्यूअस। उसने कहा कि the kits were giving inaccurate results. Inaccurate का मतलब होता है सही नहीं, एक्यूरेट का मतलब होता है एग्जैक्ट, और इनएक्यूरेट का मतलब होता है जो एक्यूरेट नहीं होते हैं, सटीक नहीं होते हैं, सही नहीं होते हैं, उनको इनएक्यूरेट कहते हैं रिजल्ट्स। राजस्थान गवर्नमेंट ने ट्यूसडे को कहा कि क्या कहा भाई? जो किट्स हैं the kits, कौन से किट्स जिनकी बात हम कर रहे हैं, जो अभी मंगवाए गए रैपिड टेस्ट वाले किट्स वार वो नहीं दे रहे थे, क्या है, सही परिणाम नहीं दे रहे थे, एक्यूरेट सटीक परिणाम नहीं दे रहे थे। उसके बाद हम देखेंगे भाई इसको, the Indian Council of Medical Research ICMR, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं इसको। ऑन ट्यूसडे, उसने ट्यूसडे को डायरेक्टेड या डायरेक्टेड, उसने निर्देश दिया। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है? निर्देश देना, वर्ब है डायरेक्टेड, उसने क्या दिए? निर्देश दिए किनको? The states, states को निर्देश दिए, किस लिए? Not to use, कि वो यूज नहीं करें। एक तो टू यूज होता है और एक क्या होता है? Not to use, कि वो यूज नहीं करें किनको? The COVID nineteen rapid testing kits, COVID nineteen के रैपिड तेज गति से टेस्टिंग किट्स जो हैं, तेज गति से टेस्ट करने वाले जो किट्स हैं, कितने दिन के लिए? For the next two days, अगले दो दिन के लिए उनका उपयोग नहीं करें। Following the reports of wide variation in results, following, following का मतलब होता है के परिणाम स्वरूप, फॉलोइंग का मतलब क्या होता है? के परिणाम स्वरूप, उसके बाद, फॉलोइंग का मतलब होता है के बाद, ठीक है, किसके बाद भाई? फॉलोइंग the results, किन के बाद? फॉलोइंग रिपोर्ट्स ऑफ, उन रिपोर्ट्स के बाद wide variation in results, following reports of wide, किसकी रिपोर्ट्स आ रही हैं? वाइड वेरिएशन आ रहा है, बहुत ज़्यादा भिन्नता आ रही है। वेरिएशन का मतलब होता है डिफरेंसेस, वाइड का मतलब बहुत। देखो वी ए आर वाई एक वेरी होता है, एक V E R Y very होता है। इस वेरी का मतलब एडवर्ब आप जानते हैं बहुत, और एक होता है V A R Y vary, इसका मतलब होता है अलग होना। ये वर्ब है, ये एडवर्ब है, वेरी ये एडवर्ब है। इस वेरी से क्या बना हुआ है? V A R I A, variation बना हुआ है, V A R I A T I O N, इससे क्या बना हुआ है? वेरिएशन बना हुआ है। और वेरिएशन क्या होता है? नाउन होता है, और ये क्या है? वर्ब है, ठीक है। तो किसके बाद भी? उन रिपोर्ट्स के बाद, किसकी रिपोर्ट के बाद? वाइड वेरिएशंस, बहुत बड़ा अंतर आ रहा है इन रिजल्ट्स, किन के रिजल्ट्स में? रैपिड टेस्ट के रिजल्ट में, और जो अपन नॉर्मल टेस्ट जो कर रहे हैं उन टेस्ट का जो अंतर देखा तो उसमें बहुत ज़्यादा अंतर आ रहा है, यानी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव लोग थे वो भी इस टेस्ट में क्या नहीं दिखा रहा है, ये पॉजिटिव नहीं दिखा रहा है, इसलिए अंतर आ गया किन में, वेरिएशन आ गया किन में, रिजल्ट्स में, इसलिए अगले दो दिन के लिए इनके यूज को क्या कर दी जाए, बंद कर दिया जाए, ठीक है।
ठीक से समझ आ रही होगी चीज़ें आपके। उसके बाद देखिए भाई इसमें the kits would be tested, in kits को टेस्ट किया जाएगा, would be tested and validated, और उनको क्या किया जाएगा, मैंने आपको पहले तो वैलिडेट का मतलब होता है लीगली रूप से किसी चीज़ को मान्य ठहराना। तो इसको क्या किया जाएगा, पहले उनका टेस्ट किया जाएगा, फिर उनको मान्य ठहराया जाएगा, किसके द्वारा, by ICMR, Indian Council of Medical Research team के द्वारा, एंड एन एडवाइजरी इश्यूड, और एक एडवाइजरी इश्यू की जाएगी। ये जो इश्यूड है इसके साथ भी कौन सी वर्ब है, वुड बी इश्यूड है। समझ गए आप लोग? इसके साथ भी क्या है, देखो यहाँ वुड बी है, उसके बाद ये टेस्टेड है, बिल्कुल ये ही कहाँ है, हेल्पिंग वर्ब यहाँ है, इसलिए इसको वापस नहीं लिखा गया है। आप इसको इस तरीके से पढ़ें, the kits would be tested, kits को टेस्ट किया जाएगा, एंड वैलिडेटेड, और उनको मान्य ठहराया जाएगा। क्या क्या, और उनको क्या किया जाएगा भाई, मान्य किया जाएगा, उनको ठीक समझा जाएगा, किसके द्वारा, आईसीएमआर टीम्स एंड और an advisory would be issued, और एक एडवाइजरी जारी की जाएगी in the next two days, अगले दो दिनों में। कितने दिनों में, दो दिनों में। If they were found, देखो ना भैया टेस्ट वगैरह, if they were found, यदि उनको पाया जाता है, पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, देखिएगा बी प्लस थर्ड फॉर्म है, ठीक है। बी प्लस थर्ड फॉर्म का मतलब होता है is, am, are, was, were, और बीन के बाद कौन सी फॉर्म आए, थर्ड फॉर्म आए, तो वो क्या होता है, पैसिव वॉइस होता है। यदि उनको पाया जाता है, if they were found. एक चीज और समझाता हूं आप लोगों को, एक वर्ड होती है फाइंड, फाइंड यानी पाया जाना, इसकी फाउंड और फाउंड, ये इसकी वर्ब्स होती हैं, सेकंड और थर्ड वर्ब। एक होता है found, F O U N D, found, ये अपने आप में फर्स्ट फॉर्म भी है। फाउंड किसी के आधारशिला डालना, ठीक है, कि that was founded, the organisation was founded. फिर इसकी सेकंड फॉर्म फाउंडेड होती है, F O U N D E D, क्या होती है, फाउंडेड, किसी का आधारशिला वगैरह रखना, वो फाउंड होता है, स्थापित करना फाउंड होता है, और उसकी सेकंड फॉर्म होती है founded, this building was founded, तो इसको फाउंडेड कहेंगे अपन, ठीक है। तो वो वर्ब अलग है और ये वर्ब क्या है, अलग है। ये फाउंड जो है फर्स्ट फॉर्म है, वो फाउंड जो है वो सेकंड थर्ड फॉर्म होती है। If they were found to be not up to the mark, यदि वो नहीं पाए जाते हैं, अप टू the mark का मतलब होता है परफेक्ट, यदि वो परफेक्ट नहीं पाए जाते हैं, यदि वो एक्यूरेट नहीं पाए जाते हैं, यदि वो मान्य स्तर तक नहीं पाए जाते हैं, जहां तक आपको जैसा स्तर चाहिए यदि वो वहां तक नहीं पाए जाते हैं, तो क्या होगा, रिप्लेसमेंट, उनको बदले जाने का वुड बी शॉर्ट, उनका रिप्लेसमेंट चाहा जाएगा। सीक होता है, सीक यानी चाहना या खोजना, ठीक है, उसकी सेकेंड फॉर्म है, यहाँ थर्ड फॉर्म है, वुड बी शॉर्ट।
क्या किया जाएगा भाई? रिप्लेसमेंट किया जाएगा फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर्स। कहाँ से? मैन्युफैक्चरर्स को उनके रिप्लेसमेंट की कहा जाएगा, उनको रिप्लेसमेंट की मांग की जाएगी। ऐसा किसने कहा? आईसीएमआर स्पोक पर्सन, ये उनके जो स्पोक पर्सन थे, प्रवक्ता थे, डॉक्टर आर आर, ये इनका नाम है, उन्होंने ऐसा कहा। ठीक है, समझ में आ गई भाई बात ये। उसके बाद हम आगे देखते हैं इसमें। द राजस्थान गवर्नमेंट, राजस्थान की गवर्नमेंट ने ऑन ट्यूसडे डिसाइडेड, उन्होंने डिसाइड किया टू हॉल्ट, हॉल्ट का मतलब होता है रोक देना, टू स्टॉप टेम्परेरीली, किसी चीज़ को टेम्परेरी रूप से क्या कर देना, रोक देना, उसको क्या कहते हैं, हॉल्ट कहते हैं। कई कई बार आपने देखे होंगे ट्रेन वगैरह के रुकने के स्थान को भी क्या कहते हैं, हॉल्ट कहते हैं। एच एल टी, छोटे जो स्थान होते हैं उनको हॉल्ट कहते हैं, जहाँ ठहराव उनका होता है, रुकते हैं वो। The government, the Rajasthan government on Tuesday, Tuesday पे डिसाइडेड not decided to halt, उन्होंने रोकने का निर्णय किया, तय किया किनको, रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट, उन टेस्ट को रोकने का तय किया। आफ्टर, किसके बाद में, एन एक्सपर्ट्स टीम, किसके बाद में, एक एक्सपर्ट्स की टीम ने, an experts team, team singular है जबकि एक्सपर्ट्स तो क्या है, प्लूरल है। एक्सपर्ट्स की एक टीम, ध्यान रखना एक्सपर्ट्स प्लूरल है लेकिन फिर भी क्या है, टीम सिंगुलर है, और इसमें जो रूट वर्ड है वो कौन है, हमारा जो बेसिक वर्ड है वो टीम है, इसलिए क्या है इसके साथ एन आया है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जब प्लूरल नाउन होता है और उसका क्या बनाया जाता है, पजेसिव बनाया जाता है, तो फिर उसके साथ दोबारा एस नहीं लिखा जाता है, सीधा दूसरा नाउन लगा दिया जाता है, जिस तरह से बॉयज स्कूल वगैरह मैंने आपको बताया था। The Rajasthan government on Tuesday decided to halt rapid antibody tests after an, किसके बाद में, एन एक्सपर्ट्स टीम, एक्सपर्ट्स की एक टीम के बाद क्वेश्चन द, उसने क्या किया था, प्रश्न उठाए थे the use of the newly distributed Chinese kits, किनके यूज पे भी, द न्यूली अभी अभी नए नए डिस्ट्रीब्यूटेड जो वितरित किए गए थे चाइनीज किट्स, चाइनीज किट्स के लिए, फॉलोइंग किसके बाद, अभी फॉलोइंग बताया था, इनएक्यूरेट रिजल्ट्स, सही परिणाम नहीं आने के बाद एन एक्सपर्ट्स टीम, एक्सपर्ट्स के एक टीम ने क्वेश्चन, उसके ऊपर प्रश्न उठाए किनके, the use of newly distributed Chinese kits, Chinese जो किट्स थे उनके वितरण पे जो उनका यूज हुआ था उसके ऊपर उन्होंने क्या उठाया, प्रश्न चिन्ह उठाया। किसके बाद, फॉलोइंग इनएक्यूरेट रिजल्ट्स, उनके परिणाम सही नहीं आने के बाद उन पे प्रश्न चिन्ह लगाया था। Chief minister Ashok Gehlot said, chief minister Ashok Gehlot ने कहा एट अ वीडियो कॉन्फ्रेंस, किसमें भी, एक वीडियो कॉन्फ्रेंस में कहा, किसके साथ, विद जर्नलिस्ट, पत्रकारों के साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा, कहाँ, इन जयपुर, जयपुर में। क्या कहा, दैट की, देखिएगा क्या कहा उन्होंने, since his request, since his request to, जैसा कि उसकी रिक्वेस्ट थी, Prime minister Narendra Modi कब? ए फोर्टनाइट अगो उनकी रिक्वेस्ट की थी उन्होंने। कब रिक्वेस्ट की थी? एक पखवाड़े पहले। अगो यानी पहले, फोर्टनाइट यानी पंद्रह दिन का समय जो होता है, क्या करने के लिए? To carry out. Carry out मैंने आपको बताया था अंजाम देने के लिए, कॉम्प्लिस करने के लिए। क्या करने के लिए? सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग, केंद्रीय, केंद्रीय जो परचेजिंग, खरीदी, खरीदारी हो, परचेजिंग का मतलब होता है खरीदारी हो, कि पूरा सेंटर मिलके क्या कर ले उसको, केंद्रीय स्तर पर उसकी खरीदारी कर ले। किनकी? ऑफ मेडिकल इक्विपमेंट, किनकी? मेडिकल इक्विपमेंट की क्या कर ले, खरीदारी कर ले। एक बात और देखना भाई, यहाँ भी एक अच्छी बात आई, आपको समझा देता हूँ। E Q U I P equipment, ये इक्विपमेंट जो है इसका कभी भी प्लूरल नहीं बनता है, ध्यान रखना। इक्विपमेंट अपने आप में ऐसा ही रहेगा, ऐसा नहीं है मेडिकल इक्विपमेंट्स आ जाए, ऐसा कभी नहीं होगा। इसका कभी भी प्लूरल नहीं बनता, इक्विपमेंट का कभी क्या नहीं बनता है, प्लूरल नहीं बनता है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, जानबूझ के इसके साथ क्या दे देते हैं, इक्विपमेंट्स दे देते हैं, जो कि सेंटेंस अपना क्या हो जाता है, इनकरेक्ट हो जाता है। क्या कहा अभी अशोक गहलोत ने कि मैंने पंद्रह दिन पहले ही कहा था, क्या कहा था, टू कैरी आउट, कि इस बात को अंजाम दिया जाए किसको, सेंट्रलाइज परचेजिंग को, केंद्रीय परचेजिंग को, मतलब केंद्रीकृत खरीदारी की जाए, सब मिलके खरीदारी करें, किसकी, of medical equipment was not heeded, और मेरी इस बात पे ध्यान नहीं दिया गया। क्या नहीं किया गया? अब ये सिंस का प्रयोग आपको समझ में आएगा। सिंस, जैसा कि मेरी इस बात पे ध्यान नहीं दिया गया, ये सिंस का प्रयोग यहाँ है, तो फिर क्या हुआ, देखो इसका परिणाम मिलेगा आगे। वॉज not heeded, heeded का मतलब केयर करना होता है, किसी बात पे ध्यान नहीं देना होता है, किसी बात पे परवाह नहीं दिया, क्योंकि मेरी इस बात पे, जैसा कि मेरी इस बात पे, सिंस का प्रयोग यहाँ है, तो फिर क्या हुआ, the kits of inferior quality, तो क्या हो गया, किट्स ऑफ इंफीरियर, इंफीरियर का मतलब होता है घटिया क्वालिटी के, had been supplied to the states, तो किट्स जो थे घटिया क्वालिटी के किट्स कहाँ सप्लाई कर दिए गए, स्टेट्स को सप्लाई कर दिए गए। क्योंकि मेरी इस बात को प्रधानमंत्री मोदी जी को मैंने कहा था कि वो क्या करें, कैरी आउट सेंट्रलाइज परचेजिंग करें, और मेरी इस बात पे क्या नहीं दिया गया, ध्यान नहीं दिया गया, इसलिए क्या हो गया हमारे यहाँ इंफीरियर क्वालिटी के क्या आगे किट्स की सप्लाई कर दी गई, किनको, स्टेट्स को कर दी। This has seriously hampered, इसने, किसने, किसने भी इंफीरियर क्वालिटी जो हमें सप्लाई हो गई इस वजह से, this has seriously adverb है, इसने गंभीर रूप से हैम्पर्ड, हैम्पर्ड मैं आपको पहले ही बताया था बाधित करना होता है, hinder H I N D R hinder होता है, impede I M P E D होता है, ये मैं लिखवा चुका हूँ पहले आप लोगों को। This has seriously hampered our efforts, इसने हमारे प्रयासों को गंभीर रूप से बाधा पहुंचाई है। किसके प्रयासों को, to get fast test results, गेट इन प्राप्त करने के, फास्ट टेस्ट रिजल्ट्स प्राप्त करने के, फॉर किसके लिए, फॉर स्टार्टिंग द ट्रीटमेंट, ताकि हम क्या कर सकें, ट्रीटमेंट को क्या कर सकें, स्टार्ट कर सकें, एंड कंटेन, कंट्रोल कर सकें। कंटेन का मतलब क्या होता है, control, C O N T R L, और क्या कर सकें, कंट्रोल कर सकें। कब, सी यू आर बी, कब, और क्या कर सकें, कंट्रोल कर सकें किसका, the spread of the virus, और इस वायरस के फैलाव को ताकि हम कंट्रोल कर पाते। इन प्रयासों को seriously hampered, our efforts have been seriously hampered, हमारे जो प्रयास हैं उनको बुरी तरीके से क्या किया है, बाधित किया है। किसने बाधित किया है अभी, गलत जो हमारे पास आ गए हैं उस वजह से हमारा ये सारा मामला बाधित हो गया है। आशा करता हूँ चीज़ें आप लोगों को ठीक लगी होंगी। यदि आपको चीज़ें ठीक लगी हों तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और अपने साथियों तक ज़रूर साझा करें। Thank you, thank you, thank you very much. रोज़ाना हमारे दो वीडियोज होते हैं, एक शाम को जो होता है उसमें हम कभी ग्रामर रखते हैं और कभी, अ, रखते हैं इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल आता है, तो वो भी आप ज़रूर देखें। Thank you.